जय श्रीमन नारायन अगली टिपणी जोन हम कहब उँ रामानुजदास श्रीमान गट्टू वेणु गोपाल स्वामी द्वारा बताई गया है अध्याय तीन कर्मियोग श्लोक चौबीस उच्सीदे युहु इमेलो काहा नकुर्याम कर्मचे दहम संकरस्यच कर्तास्याम वपाखन्याम यमाह प्रजाह वूम गीताचारे श्रीकृष्ण परमात्मा हम सब का कर्मियोग सिखा होता है परमात्मा कहाता है अर्जुन यदि हम अपने कर्तव्य के पालन अपने परिवार और पेशे के प्रती जिम्मेदारी ठीक से न करी तो जिस समाज में रही थी जे हमरे नक्षे कदम पर चलता है वो सब भी वैसे ही करे हैं इस सब करे से सारी दुनिया नश्ट होए इन सब के जिम्मेदार किया है हम अपने कर्तव्यों के उपेक्षा करे के लिए इसी तरह श्री कृष्ण परवात्मा हम सब का अपने परिवार, पेशे, आज इसे सम्मंदित, अपने कर्तव्यों का पूरा करेक लिए प्रोचसाहित करता है श्री मत भगवत गीता के पूरा निचोड श्री कृष्ण परमात्मा अध्याए 18 के श्लोक 65 से 70 के आठ कर्मों में रख दे हैं श्री कृष्ण कहिन ए आठ बात माने वाले पे हमार स्मेह हैं, ए भक्तन के हम हर प्रकार से सुरक्षा करें श्री कृष्ण परमात्मा द्वारा कही पूरी श्रीमत भगवत सुमेह के बाद अर्जुन कहन करिश्य वचनम तव, माने कृष्ण हम तोरे कहे अनुसार ही करब यह कारण कृष्ण अर्जुन पे हर तरह की विजय असफलता के अनुकंप करन चला हमों परमात्मा के वचन दी कि हम भी यह आठ करम करब यह वचन से बढ़के कौनों पूजा तप या याज्य नहींब हम यह आठ वचन कहब आप सब जने एका अपने मन्ने और बुद्धि में विचार करें इप्रकार श्री किनिज वचन देट समय परमानन्सी प्रकाषिब श्रीकिष्ण मुख मनदल के अनुभूति भी करें हमरे 8 वचन ई है हमार प्रथम वचन हे श्री जाय अनुसर हम सदा आपके भक्त रहब। हमार तीसर वचन हम आपन सारा कर्म आपके संतोष और सेवा के लिए ही करब। हमार चौथा वचन जैसा आपका हैं हमका पूरा विश्वास है कि हम आपके हैं और हम सदा आपका करबध नमस्कार पूजन करब। हमार पाँचवा वचन हे श्रीमन नारायन अध्याय अठारा स्लोक चाचट में आपके कथन मामेकम सरणम बरज़ अनुसर केवल आपकी सरणागत की बात कहीबाद। हमरा चटा वचन हे श्रीमन नारायन अध्याय अठारा स्लोक चाचट में आपके कहे मा शुचह मैं आपके शोक ना करेके उपदेश आनुसर हम शोक ना करब। हमार सात्वचन हे श्रीमन नारायन आपने हमरे खातित श्रीमत भगवत गीता देके हम पे बढ़ी कृपा किये हैं हम नीयम से एक स्लोक रोज सुनब्य पढ़ब। हमारा आठ्वा वचन हे श्रीमान नारायन आपने सारे लोग के लिए गीता दी है जी भक्तन गीता के बारे हमquis जन दिन हम उन तक आपके अलोकिक बतिया पचावया की प्रयत्न करव अब ही हम पर्मात्मा से अपन आठ वचन बताए श्रीमन नारायन कया वचन देप कि हर दिन जैसा वो कहें हैं हम वैसन करब या एक महान पूजा है आवा हम अपने अडिक विश्वास के साथ उनका अपन वचन दी कि हे श्रीमन नारायन आप जैसा कही हैं हम वैसन करब जैसा आप चही हैं वैसा है व्यवहार करोग और हम के वला आपे के लिए काम करोग। श्रीमन नारायन करिश्य वचनम तब माने श्रीमन नारायन हम आपके निर्देश आनुसार कार करोग। सर्वम श्री कृष्णा पड़मस्तु जै श्रीमन नारायन। उच्सीदे युहु इमेलो काहा नकुर्याम कर्मचे दहम संकरस्यच कर्तास्याम वुपाहन्याम यिमाह प्रजाह वूम उच्सीदे युहु इमेलो काहा नकुर्याम कर्मचे दहम संकरस्यच कर्तास्याम वुपाहन्यामिमाह प्रजाह वूम श्रीमन नारायना करिश्ये वचनम तवा सर्वं स्री कृष्णार पनमस्तू जै श्रीमन नारायना जै श्रीमन नारायन सबय भत्तन से विशिस अन्रोड हम्रे जीवन में सारी चीजों में हम ततकाल और प्रभावी परिणाम चाहा था एक प्राप्ती के लिए प्रतिजे एक मिनट वतीत करें और नारायन आस्थ्रम पढ़ें नारायन आस्थ्रम प्राप्त करें के खाते नारायन आस्थ्रम वेबसाइट www.narayanaastrum.org पे जाएके पंजी करन में आपन नाम और एमेल दे आपके email पे आपको एक नारानास्तरम PDF तो रंथ मीज़े PDF में एक रामायन स्लोक एक गीटा स्लोक और एक विष्णु नामबा तीनों का एक साथ नारानास्तरम कहा जाते प्रत्यक वेक्ति के इन स्लोकों के भिन भिन सयोजन प्राप्त होते जब सब 24,000 भबतन के साथ प्रति दिन अपने नरानास्त्रम के पढ़त हैं या सुनत हैं तो संपूर्ण रामन पारान के एक माला, श्रीमत भागोत गीता पारान के 33 माला, श्री विश्ण सहस्त्र नाम स्तरोत पारान के 24 माला प्रति दिन पूरी होथ ये एक ऐसा उलेखनी और असाधारन परिणाम है जिसे हर दिन ऐसा करेश निकलत एक लिए आप और आपके परिवार वाले तुरंक जाके आपन नराण आस्तन प्राप्त करें जैस्विमन नराण